नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का hindi sahitya vivechna में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे H P T G T art commission के प्रश्न पत्र की, और ये परीक्षा कंडक्ट की गई थी तेरह दिसंबर 2020 को, अर्थात आज ही के दिन। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। पहला प्रश्न है इक्यासी। तो प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश इसके बीच स्थित है। तो जो इसका सही जवाब होगा तो वो होगा विकल्प ए। तो जो ये विकल्प आप पढ़ लेना, काफ़ी लंबा है, नहीं तो वीडियो लंबी हो जाएगी। अगला प्रश्न है बयासी। तो प्रश्न पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश किस वर्ष पारसी का राज्य बना? तो ये जो बना था उन्नीस सौ इक्यावन में, इनमें से कोई नहीं, डी सही विकल्प होगा। अगला प्रश्न है तिरासी, चंद्रकूप झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये है चंबा में, विकल्प डी। अगला प्रश्न है चौरासी। तो प्रश्न पूछा गया है, मारकंडा नदी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में बहती है? तो इसका सही विकल्प होगा विकल्प सी, सिरमौर। अगला प्रश्न है पचासी। तो प्रश्न पूछा गया है, मुकिला मुकिला हिमनद हिमाचल प्रदेश के किस घाटी में स्थित है? तो ये होगा भागा घाटी, विकल्प ए। अगला प्रश्न है छियासी। तो प्रश्न पूछा गया है, भुंडा उत्सव निम्न में से किससे संबंधित है? तो जो ये भुंडा उत्सव होगा तो ये होगा परशुराम से स्थित, विकल्प बी। और ये मनाया जाता है आपके निरमंड में, और ये बारह साल में एक बार मनाया जाता है। अगला प्रश्न है सतासी। तो प्रश्न में पूछा गया है, बिलासपुर के नलवारी उत्सव का विचार निम्न में से किसके द्वारा प्रकट किया गया था? तो ये किया गया था विकल्प सी, डब्ल्यू गोल्डस्टीन के द्वारा। हाँ दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ये जितने भी प्रश्न के उत्तर दिए जा रहे हैं ये हमारे निजी प्रयास है। संभावना है कि इसमें एक दो प्रश्न ऊपर नीचे हो सकते हैं, अर्थात प्रश्न के उत्तर एक दो नहीं हो सकते हैं। तो अगर आप लोगों को इसका सही पता होगा उत्तर तो आप बता सकते हो हमें। तो अगला प्रश्न देखते हैं अठासी, बैजनाथ को प्रारंभिक काल में इससे जाना जाता था। तो जो यहाँ पर जितने भी ऑप्शन दिए हैं ये सही नहीं होंगे, विकल्प डी सही यहाँ पर सही होगा। अगला प्रश्न है 89। तो प्रश्न पूछा गया है, मंडी के नए शहर की स्थापना किसने की थी? तो जो सही विकल्प होगा तो वो होगा विकल्प सी, अजवर सेन ने। अगला है नब्बे, मांगू एक प्रसिद्ध चित्रकार हिमाचल के किस जिले से संबंधित था? तो ये होगा कांगड़ा से, विकल्प सी। अगला प्रश्न है 91। तो प्रश्न पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश राज्य महिला आयोग किस वर्ष संगठित हुआ था? तो ये हुआ था विकल्प सी, उन्नीस सौ छियानवे में। अगला प्रश्न है बानवे, निरमंड ताम्र प्लेट किस शताब्दी द्वारा जारी की गई थी? तो ये की थी सातवीं शताब्दी में, विकल्प ए।
अगला प्रश्न है 93, तो प्रश्न पूछा गया है कांगड़ा के किस शासक के शासनकाल के दौरान तेरह सौ पैंसठ में फिरोज शाह तुगलक ने कांगड़ा के किले को घेरा था? तो ये होगा विकल्प डी रूपचंद। अगला प्रश्न है चौरानवे, तो प्रश्न पूछा गया है उत्तर सतारहवीं शताब्दी के नौदान में युद्ध कहलूर के राजा भीमचंद और निम्न में से किसके बीच हुआ था? ये हुआ था सिखों के बीच, सिखों के राजा गुरु गोविंद सिंह के बीच। अगला है पचानवे, पंचायती राज प्रशिक्षण संस्थान हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? जिले या स्थान में, तो ये होगा मशोबरा, शिमला के मशोबरा में, विकल्प बी। अगला प्रश्न है छियानवे, तो प्रश्न पूछा गया है हिमाचल प्रदेश में राष्ट्रीय उद्यानों की कुल संख्या कितनी है? तो ये होगी पाँच, विकल्प डी। अगला है सतानवे, हिमाचल प्रदेश कृषि उद्योग निगम लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी विकल्प ए उन्नीस सौ सत्तर में। तो दोस्तों आगे ये रीजनिंग के क्वेश्चन हैं, इन्हें हम यहाँ पर स्किप कर देते हैं, नेक्स्ट वीडियो में इसको हम डिस्कस करेंगे। तो आगे ये जीके के क्वेश्चन है कुछ, इन्हें भी डिस्कस कर लेते हैं इस वीडियो में। तो जो पहला प्रश्न है ये है, फारका के परे गंगा की मुख्य धारा बांग्लादेश में किस नाम से जानी जाती है या बहती है? तो ये होगा विकल्प डी पद्मा। अगला प्रश्न है दूसरा, राजस्थान के निम्न में से किस स्थान पर जून में एक दिन उच्चतम तापमान की संभावना होती है? तो दोस्तों जहाँ तक मुझे इसका सही उत्तर लगता है विकल्प ए बाड़मेर होना चाहिए, पर आप लोग इसका कंफर्म कर लें उत्तर क्या होगा और कमेंट बॉक्स में भी बता दें। अगला प्रश्न है तीसरा, तो ये है कौन सी मृदा आयरन और एल्यूमिनियम यौगिकों के और एल्यूमिनियम यौगिकों से समृद्ध होती है? तो ये होगी लेटेराइट मृदा। लेटेराइट मृदा आयरन और एल्यूमिनियम यौगिकों से समृद्ध होती है, विकल्प ए। अगला प्रश्न है चौथा, तो यह है ज्वार खदानें इसके लिए प्रसिद्ध हैं। तो जो इसका सही विकल्प होना चाहिए तो वो बिकी ए होना चाहिए, मेरे आईडी से ए होगा, पर आप इसका भी उत्तर कंफर्म कर लें, सीसा और जस्ता। अगला प्रश्न है पांचवा, तो प्रश्न है निम्न में से किस परियोजना में गांधी सागर बांध, जोहार सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध शामिल हैं? तो ये होगा विकल्प ए चंबल परियोजना। अगला प्रश्न है छठा, तो प्रश्न पूछा गया है भारत में कॉफी का अग्रणी उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये होगा विकल्प ए कर्नाटक।
अगला प्रश्न है सातवां। तो प्रश्न पूछा गया है, भारतीय संविधान की मूल प्रति संरक्षित है। तो ये होना चाहिए विकल्प डी, संसद भवन में। इसका भी मुझे कंफर्म उत्तर नहीं पता है, आप इसका कंफर्म उत्तर हमें बता सकते हैं। मेरे आईडी से विकल्प डी सही होगा। अगला प्रश्न है आठवां। तो प्रश्न पूछा गया है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शब्दों को किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? तो इसका सही विकल्प होगा सी, बयालीसवें। अगला प्रश्न है नौवां। तो प्रश्न पूछा गया है, कोई व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं होगा यदि वह ए स्वेच्छा से अन्य देश की नागरिकता अर्जित करता है। ए बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है दस। तो प्रश्न में पूछा गया है, निम्न में से कौन सी खंडन प्राधिकरण का आदेश प्राप्त करने का प्रयत्न करती है? तो ये होगा विकल्प ए, बंदी प्रत्यक्षीकरण। तो ठीक है दोस्तों, पहला पार्ट फिलहाल यहीं तक। जल्दी हम आपके समक्ष इसका दूसरा पार्ट भी लाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।